चलिए बच्चों, आज हम करेंगे अपना चैप्टर Innings है, ठीक है, chapter number four cubes and cube roots. तो फर्स्ट क्वेश्चन है find the cubes of the following. काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना, सत्रह है, इसका इसका हमें क्यूब निकालना है। तो क्या करेंगे, तीन बार लिख लेंगे इसको हम, सेवनटीन मल्टीप्लाई सेवनटीन मल्टीप्लाई सेवनटीन। तो सेवनटीन सेवनटीन से कितना होता है हमारा, टू एट्टी नाइन होता है, और टू एट्टी नाइन को दोबारा सेवनटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आंसर आएगा, फोर नाइन वन थ्री। तो यहाँ पे लिख देंगे फोर नाइन वन थ्री, ठीक है। सेकंड देखिए ट्वेंटी वन है, तो ट्वेंटी वन को तीन बार लिख लेंगे, ठीक है, उसको भी हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, twenty one multiply twenty one multiply twenty one. Twenty one को ट्वेंटी वन से जब आप मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आएगा four four one. Four four one को जब मल्टीप्लाई, <coughs> सॉरी बच्चों गला थोड़ा बैठ गया था, ट्वेंटी वन को जब आप ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आएगा four four one, and then again इसको ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करना है तो नाइन टू सिक्स वन आपका आंसर आ जाएगा, नाइन टू सिक्स वन, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बोला था बच्चों कि कम से कम दो से लेकर तीस तक आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब वन जीरो वन है, चलो कैलकुलेटर को यूज़ करते हैं, one zero one multiply one zero one multiply one zero one, ये हो जाएगा हमारा one zero three zero three zero one, ठीक है। चलिए one zero one multiply one zero one multiply one zero one, ये कितना हो जाएगा हमारा one zero three zero three zero one. यार याद करना तो आसान है ये, one zero three zero three zero one, very good. चलिए अगला क्या है हमारा थ्री बाई इलेवन, तो ऊपर नीचे है तो ऊपर नीचे लिख लेंगे three by eleven multiply three by eleven multiply three by eleven, three three ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, इलेवन इलेवन ज़ा वन ट्वेंटी वन, वन ट्वेंटी one को इलेवन से करोगे तो कितना आ जाएगा one three three one, one three three one. अब ये देखिए ये वाला जो है, डरना नहीं है बच्चों कि सर ये क्या हो गया, कुछ नहीं हुआ बच्चे, जो है उसी का आपको क्यूब निकालना है ना, जो है उसी को लिखो ना, डरना क्यों है भाई, इसको ऐसे लिखो, ठीक है, माइनस में चल रहा है ये, ये है हमारा क्या आंसर आ जाएगा इसका, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो ये माइनस का क्या होगा, माइनस भाई, माइनस यहाँ पे बस माइनस है, जैसे ये प्लस के नंबर थे सारे, प्लस को हम शो नहीं करते, ये माइनस के नंबर है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। पहले नंबर को देखो, दो की एक की पावर दो, एक की पावर दो, एक की पावर दो, कितनी हो गई, एक की पावर छः हो गई, दो चार छः। मल्टीप्लाई जब करते हैं तो वेरिएबल अगर सेम होता है तो उसकी पावर को क्या करते हैं, प्लस करते हैं। तो एक की पावर दो, एक की पावर दो, ये मत करते हैं ना, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, नौ, पावर्स को प्लस करते हैं, याद रखनी है, वेरिएबल की पावर को प्लस करते हैं। एक की पावर दो, एक की पावर दो, चार और छः, एक की पावर हो गई छः, एक बी दो बी तीन बी, तीन भी हो गए, ये लीजिए। अब माइनस एक दो तीन बार है, अगर माइनस मल्टीप्लाई करते टाइम और टाइम से, मतलब एक बार है, तीन बार है, पाँच बार है, सात बार है, तो आंसर में भी आपको माइनस लगाना है। और अगर माइनस जो है वो आपका इवन टाइम से दो बार, चार बार, छः बार, आठ बार, सौ बार, तो फिर आपको प्लस लगा देना है, प्लस मल्टीप्लाई करते टाइम, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, without finding cube roots find which of the following numbers are perfect cubes. हमें इनका क्यूब रूट नहीं निकालना है, लेकिन हमें बताना है कौन कौन से नंबर्स परफेक्ट Cubes हैं। तो कैसे निकालेंगे, ये क्वेश्चन है, इसको लिख लेते हैं यहाँ पे three four three zero zero. इसके हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे बच्चों। देखो थ्री फोर थ्री सेवन सेवन के टेबल में आता है अगर आपको याद हो तो, और अगर आपको ऐसे याद नहीं तो सिंपल वे में करो, कोई बात नहीं। देखिए एंड में जीरो है तो फाइव से करेंगे इसको, फाइव सेवन फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, तो फोर आ गया और थ्री फोर्टी थ्री हो गया, फाइव एट ज़ा फोर्टी, ठीक है। अच्छा इसमें एक और जीरो होगा, एक और जीरो है, हाँ फाइव एट ज़ा फोर्टी हो गया, तो बचा हमारा थ्री और हो गया हमारा जीरो, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फिर यहाँ पे फाइव से थर्टी करा हमने, फोर आया फोर्टी थ्री में से फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव सिक्स ज़ा, और दो जीरो बचे, दो जीरो लगा दीजिए। अब दोबारा फाइव से कर लीजिए इसमें, क्योंकि एन में अभी भी जीरो है। फाइव वन ज़ा फाइव, वन आया, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री आया, फाइव तो थर्टी सिक्स हो गया ना, फाइव सेवन ज़ा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और ज़ीरो। दोबारा फाइव से कर लीजिए बच्चों इसको, फाइव टू ज़ा टेन, सो थ्री और seven thirty seven, five seven ज़ा थर्टी फाइव, तो हमारा बच गया टू और टू ट्वेंटी टू हो गया, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो टू बचा और ज़ीरो ट्वेंटी हो गया, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। अब इसको आप दो से कर सकते हो बच्चों, दो एक कम दो, दो तिया छः, वन कैरी, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू ज़ा, दोबारा दो से कर लीजिए बच्चों इसको आप, दो छिक्के बारह, वन कैरी, दो अट्ठे सोलह, दो छिक्के बारह, वन कैरी, दो अट्ठे सोलह, वन कैरी, दो छिक्के बारह, ठीक है। अब आप इसको तीन से दो से कर लीजिए दोबारा से, दो तिया छः, दो चौका आठ, दो तिया छः, देखो थ्री फोर थ्री आ गया ना, पहले मैं आपको ये बता रहा था थ्री फोर थ्री आ गया। अब इसको सेवन से कीजिए, सेवन सेवन ज़ा, not seven seven ज़ा, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट होता है, ठीक है, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सिक्स बचा और सिक्स, तो अगला नंबर है थ्री सिक्सटी थ्री, सेवन nine ज़ा सिक्सटी थ्री, दोबारा सेवन से कीजिए, सेवन सेवन ज़ा, दोबारा सेवन से कीजिए बच्चों, सेवन वन ज़ा, ठीक है। ये हमारा सॉल्व हो गया। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे तीन तीन का मतलब ग्रुप बन गया बेसिकली। तो इसके हमारे क्या हो जाएंगे, यहाँ पे लिख दीजिए five multiply five multiply five multiply two multiply two multiply two multiply seven multiply seven multiply seven, pair pair pair, hence it is a परफेक्ट क्यूब, ये हमारा परफेक्ट क्यूब है, ठीक है। इसका हमें कोई स्क्वायर रूट निकाल के नहीं दिखाना है, बस ऐसे पेयर बनते हैं। अगर ग्रुप बनता है तीन का तो परफेक्ट क्यूब है, तीन का पे, तीन का ग्रुप नहीं बनता तो परफेक्ट क्यूब नहीं है। इसका बी पार्ट करते हैं, चलिए बी पार्ट देखिए, one ten hundred thousand ten thousand lakh, one lakh है, वन लैख का करते हैं, एक के साथ पाँच जीरो है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। एंड में जीरो है तो आप पाँच से कर दीजिए इसको बिना डरे, दो से भी कर सकते हो, पाँच से करो दो से करो आपकी मर्जी है बेटो, बच्चों आपकी मर्जी है। ऐसा कुछ नहीं है कि पहले छोटे नंबर से करना है, प्राइम नंबर से करना है। पाँच भी प्राइम नंबर है, दो भी प्राइम नंबर है, तो अब आपकी चॉइस है, आपकी मर्जी है, आप किसी से भी करें। पाँच दूनी दस, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, दोबारा पाँच से कर रहा हूँ मैं, पाँच चौक बीस, एक दो तीन, दोबारा पाँच से कर रहा हूँ मैं, पाँच अट्ठे चालीस, एक दो, दोबारा पाँच से कर रहा हूँ मैं, पाँच एक कम पाँच, तीन गया तो हो गया थर्टी, फाइव सिक्स थर्टी, जीरो, दोबारा पाँच से कर रहा हूँ मैं, पाँच तिया पंद्रह, वन गया, पाँच दूनी दस, अब इसको दो से करना पड़ेगा, मजबूरी है, दो एक कम दो, दो छक्के बारह, दो से करना पड़ेगा, दो अट्ठे सोलह, दो से करना पड़ेगा, दो चौका आठ, दो से करना पड़ेगा, दो दूनी, दो से करना पड़ेगा, दो एक कम। उम्मीद है कि आपको नीचे दिख रहा होगा, नहीं भी दिख रहा होगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। एक दो तीन चार, एक एक दो तीन चार पाँच, ये तो नहीं बनेगा। पाँच आया पाँच बार, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, एक दो तीन चार पाँच, ये भी दो आया पाँच बार, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, ये देखिए ये बन गया और ये बन गया, पाँच और दो रह गए ना। हियर हम लिख देंगे here five and two are not in a group of three, hence it is not a perfect cube. ठीक है, ये आपको स्टेटमेंट लिख देनी है, आपका क्वेश्चन हो जाएगा सॉल्व। चलिए इसको रब करते हैं। सी पार्ट देखिए, वन फोर फोर और तीन जीरो है यहाँ पे, ठीक है। सो वन फोर तीन जीरो है बच्चों, एंड में जीरो है तो अरे एक फोर कहाँ रह गया, वन फोर फोर तीन जीरो है बच्चों, तीन जीरो हैं तो एंड में जीरो से ख़त्म हो रहा है तो हम पाँच से करेंगे इसको भी, ठीक है। इसमें सब में ही जीरो है वैसे। पाँच दूनी दस तो हमारा बच गया चार, अगला नंबर है चार, फोर्टी फोर हो गया। फाइव एट जा फोर्टी तो बच गया हमारा चार, अगला नंबर है जीरो। फाइव एट जा फोर्टी, दो जीरो आ गए। दोबारा पाँच से कीजिए बच्चों इसको, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, थ्री बचा, अगला नंबर है एट, थर्टी एट हो गया। फाइव सिक्स फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव तो थ्री बचा, अगला नंबर है जीरो तो थर्टी हो गया। फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, अगला नंबर है जीरो। दोबारा पाँच से कीजिए बच्चों इसको, पाँच एक कम पाँच, पाँच एक कम पाँच, दो बचा हो गया छब्बीस, पचम पच्चीस, वन कैरी दस, पाँच दूनी दस। हिंदी में टेबल पढ़ने का मज़ा ही अलग है वैसे। अब इसको दो से कीजिए, पचम पच्चीस, दो से कीजिए, दो पंजे दस, वन आ गया तो हो गया हमारा फिफ्टीन। अब दो टू सेवन ज़ा फोर्टीन, वन आ गया यहाँ पे बारह, दो छक्के बारह, दो से कीजिए, दो दूनी चार, वन आ गया सत्रह, दो अट्ठे सोलह, वन आ गया दो अट्ठे सोलह, हाँ दो एकम चौका चौका, ठीक है। अब देखिए बच्चों ये तो मेरा पता नहीं बनेगा नहीं बनेगा, चलिए करते हैं, काफ़ी लंबा होता जा रहा है ये तो। दो से करते हैं इसको, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, दो से कीजिए, दो तिया छः, दो छिक्का बारह, दो से कीजिए, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, आगे इसको कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पे अट्ठारह आ गया ना, दो से कर रहे हैं इसको, यहाँ से देखो यहाँ से कंटिन्यू कर रहा हूँ, दो निम अठारह, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, तो एक दो तीन पाँच आया हमारा तीन बार, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, पाँच मल्टीप्लाई पाँच मल्टीप्लाई पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और तीन कितनी बार आया, तीन मल्टीप्लाई तीन, तो यहाँ पर इसका पेयर बना है और ये इनका पेयर बना है और ये इनका पेयर बना है, ये दो और तीन तो यहाँ पे रह गए, हम बोल देंगे here two and three are not in a group of three, hence it is not a perfect cube. ठीक है, चलिए ये भी हमारा सॉल्व हो गया। डी पार्ट देखिए बच्चों, सात तीन ज़ीरो है, इसको सॉल्व करते हैं। देखिए बच्चों आप चाहो तो इसको सॉल्व कर लो पाँच से, क्योंकि एन में ज़ीरो है, चाहो चाहो तो ये सेवन से भी हो जाएगा, सेवन से कर रहा हूँ मैं तो, सेवन वन सेवन, एक दो तीन, अब पाँच से कर लेते हैं। अच्छा दस से नहीं कर सकते, कहीं सबसे दस से भी हो रहा है सर, दस से तो हो रहा है, नहीं कर सकते क्योंकि दस हमारा प्राइम नंबर नहीं है, सिर्फ प्राइम नंबर से करना है। पाँच दो नहीं दस, ज़ीरो ज़ीरो, बीस से नहीं कर सकते, बीस भी प्राइम नंबर नहीं है, समझो बच्चों, पाँच चौक बीस ज़ीरो, पाँच अट्ठे चालीस, आठ से नहीं कर सकते, आठ प्राइम नंबर नहीं है, आपको सिर्फ प्राइम नंबर यूज़ करने हैं, दो चौके आठ। प्राइम नंबर क्या होते हैं, कहीं सोचो सर बार बार प्राइम नंबर बोल रहे हो, प्राइम नंबर होते क्या हैं? प्राइम नंबर वो नंबर जो सिर्फ और सिर्फ अपने टेबल में आते हैं या फिर वन के टेबल में आते हैं। तो क्या होगा इसके, seven multiply five multiply five multiply five, ठीक है, multiply two multiply two multiply two, ठीक है, तो सेवन पेयर में नहीं है, तो हम लिख देंगे seven is not in a group of three, hence it is not a परफेक्ट क्यूब। ठीक है बच्चों, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, find the cube root of the following by the method of estimation. मतलब हमें मेथड ऑफ एस्टिमेशन का यूज़ करना है और यूज़ करके हमें निकालना है क्यूब रूट निकालना है। कुछ नंबर्स हमें दिए गए हैं उनका। तो बच्चों एक बात तो है माननी पड़ेगी, ये चैप्टर Innings होती है ना, मतलब इसमें क्या होता है कि जो हमने पहले किया है Innings वन, Innings वन में, Innings टू में, जो भी हमने किया है, जितनी भी Innings रही हैं चैप्टर Innings से पहले, इसमें सारे क्वेश्चंस आ जाते हैं मिक्स। तो ये प्रैक्टिस करने के लिए काफ़ी अच्छा है। अगर आपको एग्जाम में प्रैक्टिस करनी है, आपके पास टाइम कम है, या वो बच्चा जिसने चैप्टर ही नहीं पढ़ा पूरा, पूरा सॉरी, वो बच्चा जिसने पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ा ही नहीं है, तो वो क्या करे, वो पूरा चैप्टर ना पढ़े, अगर उसके पास टाइम नहीं है, चैप्टर Innings को अच्छे से पढ़ ले, इसमें सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे, प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो प्रैक्टिस के लिए काफ़ी अच्छा है। ठीक है, ए पार्ट इसका देखिए, ये है हमारा one seven five seven six, one seven five seven six. ये हमने पहले भी किया था। फोर पॉइंट टू अगर मैं देखूँ, फोर पॉइंट वन में तो नहीं है, I think four point two में होगा ये। फोर पॉइंट टू में, हाँ फोर पॉइंट टू में क्वेश्चन नंबर फोर था, find the cube root of the following by estimation method. ठीक है, क्या करना होता है आपको बताता हूँ मैं, आपको कुछ स्टेप्स लिखने होते हैं। सबसे पहले आपको लिखना है, देखिए रट लो स्टेप्स को, आपको लिखनी है unit digit of given number. जो गिवन नंबर आपको दिया हुआ है उसकी आपको यूनिट डिजिट लिख देनी है। ये गिवन नंबर है, ये हो गई यूनिट डिजिट सिक्स। पहला स्टेप है, रट लीजिए। फिर आपको लिखना है unit digit of, unit digit of the cube root of the given, of given number या the given number, जो भी लिखना आपको, गिवन नंबर। गिवन नंबर क्या है, ये है गिवन नंबर। इसका अगर मैं क्यूब रूट निकालूं तो उसकी यूनिट डिजिट क्या आएगी। तो आपको क्यूब रूट निकालने, आपको बोलो सर मुझे तो पता ही नहीं इसका क्यूब रूट क्या है, अभी मैं कैसे पता लगा लूँ, पता लगा सकते हो। देखिए one multiply one multiply one अगर होता है तो आता है हमारा one, two multiply two multiply two होता है तो आता है एट। अगर कहीं पर एंड में वन है तो पहले मैं लिख लेता हूँ फिर आपको बताऊँगा, जल्दी से लिख लेता हूँ। देखिए बच्चों मैं ये लिख चुका हूँ। तो ये जो था ना unit digit of the cube root of given number, मतलब ये पूरा का पूरा नंबर है जिसको हमें गिवन नंबर बोल रहे हैं। ठीक है, इसका हमें क्या करना है, इसका हमें निकाल, इसके में यूनिट डिजिट निकालनी है। अगर हम इसका क्यूब रूट निकालते तो उसकी यूनिट डिजिट क्या होती। तो आपको ये जानने के लिए पूरा क्यूब रूट निकालने की जरूरत नहीं है, वो तो हम बाद में निकालेंगे निकालेंगे, लेकिन उससे पहले हम कैसे पता लगाएं, क्योंकि हमारा तो सेकंड टाइम पे ये नंबर आ गया, मतलब सेकंड स्टेप में हमें लिखना पड़ रहा है। तो देखिए अगर एंड में वन है, इसका अगर एंड में, अगर हम तीन बार वन को मल्टीप्लाई करते हैं तो एंड में वन आता है। तो अगर एंड में वन होगा ना, वन, एंड में अगर वन होगा बच्चों, यहाँ पे फॉर एग्जांपल यहाँ पे वन है, ठीक है, तो यूनिट डिजिट आपकी ये बनेगी। अगर एंड में एट होगा एट, तो यूनिट डिजिट आपकी टू बनेगी, है ना। टू को आपने थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किया होगा। देखो जस्ट एन एग्जाम्पल, मान लो बारह मल्टीप्लाई बारह मल्टीप्लाई बारह, तो इसमें आप जो एंड जो एंड जो एंड में जो नंबर है इसको आप टू टू बारी तो मल्टीप्लाई करोगे। फॉर एग्जाम्पल बारह को बारह से मल्टीप्लाई करोगे वन फोर फोर आ जाएगा, फिर दोबारा बारह से मल्टीप्लाई करोगे एट हो जाएगा। तो बेसिकली आपने जो एंड में टू है उसको आपने तीन बार मल्टीप्लाई करा। ये कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, उम्मीद है कि आपको समझ में आएगा। तो अगर एंड में मेरा है सेवन तो इसका मतलब थ्री रहा होगा यूनिट डिजिट, ये है तो ये, ये है तो ये, ये है तो ये। अब देखो हमारा सिक्स है, अगर एंड में सिक्स है तो सिक्स बस यहाँ पे आ रहा है। अगर एंड में सिक्स है तो हमारा सिक्स रहा होगा यूनिट डिजिट। और, और देखो ऐसा नहीं है कि जो एंड जो यहाँ पे एंड में होता है वो यहीं पे होता है, ऐसा कुछ नहीं है। देखो यहाँ पे सिक्स है तो सिक्स है, फाइव है तो फाइव है, फोर है तो फोर है, ये तो आप याद कर सकते हो। अगर एंड में सिक्स है तो यूनिट डिजिट भी सिक्स है, अगर एंड में फोर है तो यूनिट डिजिट भी फोर है क्यूब वाले केस में, अगर एंड में फाइव है तो यूनिट डिजिट भी फाइव है, ठीक है। अच्छा अगर एंड में सेवन है तो ये थ्री है यूनिट डिजिट, एट है तो टू है, ठीक है, और थ्री है तो सेवन है, टू है तो एट है, उल्टा है देखो एट है तो टू है, टू है तो एट है, उल्टा चल रहा है, ठीक है। इस टाइप से आप कर सकते हो। तो हमारा आंसर हो गया six. Unit digit of the cube root of given number कितनी हो गई, सिक्स। इस बार आप करते हैं, चलिए यहाँ पे हो जाएगा हमारा सिक्स, ठीक है, ये हमारी हो गई सिक्स। इसके बाद आपको एक और स्टेप लिखना है, आपको लिखना है नंबर ऑब्टेन्ड, हमें क्या नंबर ऑब्टेन्ड होगा, क्या नंबर हासिल हो, हासिल होगा, क्या नंबर मिलेगा आफ्टर, बाद में, आफ्टर क्या करने के बाद, रिमूविंग, अच्छा कुछ रिमूव करना पड़ेगा, after removing last three digits. ओहो, ये हमारा अगला स्टेप हो गया। Number obtained after removing last three digits, last three digits remove करने के बाद क्या नंबर मिलेगा, तो लास्ट थ्री डिजिट्स कौन सी है, ये है, इनको रिमूव कर दो तो हमारा बनेगा सेवनटीन। ये क्यों करा है, क्योंकि हम क्यूब रूट कर रहे हैं ना, क्यूब रूट निकाल रहे हैं, तो क्यूब रूट में क्या होता है, तीन तीन के पेयर बनते हैं ना बेसिकली, तीन तीन का ग्रुप बनता है ना बेसिकली, तो तीन नंबर हाँ यहाँ से आपको निकाल देना है। यही मेथड है, आपको इसी मेथड से यूज़ करना है। अब देखिए अब आपको क्या करना है, यहाँ जो नंबर आपका आ गया, यहाँ पे जो आपका नंबर आएगा इस नंबर को आपको यहाँ लिख लेना है ऐसे। अब यहाँ पे एक एरो ऐसे लगाना है, एक एरो ऐसे लगाना है, मतलब ये नंबर आपको दो एरो के बीच में फंसा देना है। अब यहाँ पे आपको वो नंबर लिखना है जिसको तीन बार मल्टीप्लाई करें तो सत्रह से छोटा हो जाए, जैसे दो दूनी चार, चार दूनी आठ, थ्री थ्री नौ, नौ, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, थ्री थ्री नाइन, नाइन थ्री ट्वेंटी seven, तो हो गया दो, दो की पावर तीन, और यहाँ पे आ जाएगा बड़ा वाला थ्री की पावर तीन। देखिए बच्चों ध्यान देना, ध्यान देना, यहाँ पे जो नंबर आएगा वो नंबर आपको बीच में लिखना है और यहाँ पे दो एरो लगा देना है। जिसकी तरफ एरो का फेस होता है वो नंबर छोटा होता है, ये आपको पता होगा। जैसे मान लो ऐसे है, ये फेस किसी तरफ है, दो की तरफ, तो ये छोटा हो गया। अब इस केस में क्या है, ये फेस किसकी तरफ है, सेवन, अब सेवनटीन छोटा हो गया किससे, तीन से। जिसकी तरफ ये फेस होता है जिसकी तरफ ये फेस होता है वो नंबर छोटा होता है। किससे छोटा होता है? जिसकी तरफ ये दो, दो हाथ होते हैं। देखो ये फेस यहाँ है दो और हाथ किसी तरफ है सत्रह की तरफ, तो ये दो का टू को जब थ्री बार मल्टीप्लाई करोगे, two multiply two multiply two, तो सत्रह से छोटा आएगा, बिल्कुल सही बात है। अब ये फेस की तरफ सत्रह, तो सत्रह छोटा है, हाथ की तरफ है तीन की तरफ, सत्रह छोटा है, तीन को जब तीन बार मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी सेवन आएगा, बिल्कुल ठीक है। तो ये आपको स्टेप ऐसे लिखना है हर बार, ठीक है। अगर यहाँ पे मान लो, अगर मान लो यहाँ पे मान लो एट होता, मान लो यहाँ पे एट होता, तो हम देखो ऐसे लिखते हैं, ऐसे, सॉरी हाँ थ्री की पावर थ्री है ना, फिर हम ऐसे लिखते हैं दो की पावर तीन। अब ये क्या है, अब ये बराबर है, अब ये बराबर है, तो अगर बराबर हो जाएगा तो ऐसा साइन लगा देंगे, अदरवाइज हम ऐसा साइन लगाएंगे, ठीक है। चलिए अब हर बार क्या होगा, यहाँ पे जो नंबर होगा वो हमारी बनेगी टेंस डिजिट, तो हम लिख देंगे टेंस डिजिट, ठीक है, of the given number, tens digit of the, not the given number, tens digit of the cube root of given number, given number, ठीक है। कितनी हो जाएगी बच्चों, टू, टू हो जाएगी। Tens digit of the cube root of the given number, जो हमारा गिवन नंबर है इसे जब हम क्यूब रूट निकालेंगे उसकी जो टेंस डिजिट होगी, तो देखो यूनिट डिजिट यहाँ मिल गई आपको सेकंड वाले स्टेप में, unit digit of the cube root, आपको ये वाली नहीं लेनी, और ये और ये हमेशा सेम नहीं आएंगे, मैंने आपको बता दिया है, ज़रूरी नहीं है कि छः तो छः आएगा, और आपको एक ये वाली लेनी है, ठीक है। तो आप बोल दोगे हैंस, नहीं, आपको इसके बाद ऐसे लिख देना है हैंस वन सेवन फाइव सेवन सिक्स, इसका जब हम निकालेंगे क्यूब रूट, यहाँ पे आएगा तीन, ठीक है, क्यूब रूट में तीन आता है, तो कितना आंसर आएगा इसका, आ, पहले छः आएगा वंस डिजिट पे और टू पे आएगा हमारा टेंस डिजिट पे आएगा हमारा टू, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। जिस बच्चे को यकीन नहीं हो रहा मेरे पे, वो यहाँ पे देखिए कैलकुलेटर रखा हुआ है, twenty six multiply twenty six multiply twenty six, हमारा आंसर आ गया वन सेवन फाइव सेवन सिक्स, ठीक है। इसी तरीके से इसके अगले पार्ट्स करते हैं। बी पार्ट देखिए three to seven six eight, मैंने इन स्टेप्स को मैंने रब नहीं करा क्योंकि हमें रिपीटेड स्टेप्स लिखने हैं बार बार, तो हम इसको यूज़ करेंगे। देखो बच्चों एक दो तीन चार, चार लाइन है यार, इसको याद कर लो, ठीक है। थोड़ा यहाँ से रब हो गया, रब करते वक्त इसको ठीक से लिख देता हूँ। चार पाँच लाइन है बच्चों, याद कर लो और कुछ नहीं है, ठीक है। Tens digit of the cube root of given number, ठीक है। चलिए अब देखिए unit digit of given number, given number क्या है एट, यूनिट डिजिट कितनी होगी इसकी एट। बच्चों unit digit of the cube root of given number, अगर एंड में एट है तो एट कब रा-, कब आया होगा, अगर हम इसका, अगर इसका जो क्यूब रूट हम निकालें तो उसमें कहीं ना कहीं उसके यूनिट डिजिट में टू रहा होगा, तभी तो उसका एट आया ना। अभी हमने करके दिखाया था टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। अगर एट है तो जब आप इस नंबर का क्यूब रूट निकालेंगे तो उसकी जो व-, उसकी जो यूनिट डिजिट होगी ना उसमें कहीं ना कहीं टू होगा, तो यहाँ पे हमने लिख देंगे टू, ठीक है। Number obtain after removing last three digit, तो सेवन सिक्स एट को रिमूव कर दीजिए, थर्टी टू बचा।
अब इस नंबर को हम फंसा देंगे इन दो एरो के बीच में। अब थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो थ्री है तो यहाँ पे आ जाएगा जिसकी पावर हो जाएगी थ्री। अब ऑब्वियस बात है जो, जो नंबर यहाँ पे आता है उससे अगला नंबर यहाँ पे, यहाँ पे आ जाता है फोर। थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन जो थर्टी टू से छोटा है, और फोर अगर आप तीन बार मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्सटी फोर हो जाएगा, बड़ा है। तो tens digit of the cube root, तो ये नंबर ही हमारा क्या बनता है, टेंस डिजिट बनता है थ्री, ठीक है। तो हम लिख देंगे hence three two seven six eight, इसका हमने निकाला कि ये तो क्या आएगा, तो यूनिट डिजिट तो होगी टू जो हमने पहले भी बता दिया था, और ये कितना हो जाएगा हमारा हो गया थ्री, थर्टी टू आएगा, ठीक है। आप देखिए बच्चों मैं आपको करके दिखाता हूँ, थर्टी टू हमारा आंसर आया, देखिए thirty two multiply thirty two multiply thirty two, three two seven six eight, ठीक है। तो ये मैंने आपको करके दिखा दिया, ये हमारा था आंसर। चलिए इसको रब करते हैं और अगले पार्ट पे बढ़ते हैं। सी पार्ट देखिए three one four four three two, unit digit कितनी है इसकी, टू है, और अगर यूनिट डिजिट में टू है तो इसका जब हम क्यूब रूट निकालेंगे तो कहीं ना कहीं उसमें एंड में मतलब यूनिट डिजिट में एट रहा होगा, टू होता है तो एट होता है, एट होता है तो टू होता है, ये हमने प्रैक्टिस किया था अभी, ठीक है। तो एट होगा उसमें, जिसको नहीं समझ में आया देखिए eight multiply eight multiply eight पाँच सौ बारह होता है, एंड में टू आ गया, ठीक है। चलिए अब हमें क्या निकालना है, number obtained after removing three digit, तो आया हमारा three one four, three one four, तो थ्री वन फोर हम यहाँ पे लिख देंगे थ्री वन फोर, दो ब्रैकेट ऐसे, सॉरी दो एरो ऐसे। अब देखिए कौन सा नंबर है, फाइव फाइव या twenty five, then twenty five one twenty five होता है, सिक्स सिक्स हमारा कितना होता है थर्टी सिक्स होता है, और सेवन सेवन से forty nine, three four three, हाँ सेवन बड़ा हो जाएगा, सिक्स से करेंगे, थर्टी सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से तो कितना होगा बच्चों आपको हो जाएगा two one six, six multiply six multiply six होता है आपका टू वन सिक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा सिक्स, जिसकी पावर कितनी है थ्री। यहाँ पे क्या आ जाएगा सेवन, जिसकी पावर कितनी है थ्री, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन थ्री ज़ा थ्री फोर थ्री, बड़ा हो जाएगा। तो टेंस डिजिट क्या होगा, ये हमारी बनती है टेंस डिजिट सिक्स। तो कितना आसान है बच्चों, कुछ है इसमें आप खुद बताओ ईमानदारी से। अच्छा यहाँ पे थ्री लगाना है ना बच्चों, हो सकता है मैं सेकंड वाले में लगाना भूल गया, यहाँ पे थ्री आएगा क्योंकि हमारा क्यूब रूट है ये, ठीक है बच्चों। कुछ है इसमें बताओ यार, आसान है ना। ये हो गई यूनिट डिजिट कितनी हो गई एट, सेकंड नंबर वाली लिखते हैं एट, और यहाँ पे ये वाली लिखते हैं लास्ट वाली सिक्स, ये हमारा आंसर हो गया। सिक्सटी एट को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करके देख लेना, आपका आंसर सी ही आएगा, मतलब आपका आंसर ये आएगा। चलिए रब करते हैं। डी पार्ट देखिए two five zero zero four seven, unit digit तो इसकी सेवन हो गई। अच्छा unit digit of the cube root of given number, इस नंबर का जब क्यूब रूट आएगा तो उसमें यूनिट डिजिट क्या होगी, क्या रही होगी, सोचो सात है तो थ्री रही होगी, थ्री थ्री नाइन, नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन, थ्री, ठीक है। अच्छा नंबर ऑब्टेन्ड तीन को हटा दो, टू फिफ्टी आ गया। कितना आसान है यार, मुझे तो मज़ा आ रहा है करने में। टू फिफ्टी को यहाँ लिख दो, ठीक है। अब देखिए फोर फोर ज़ा नहीं, फाइव से होगा सिक्स, सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स सिक्स ज़ा two one six, seven seven ज़ा फोर्टी नाइन, हाँ सिक्स और सेवन दोबारा, यहाँ पे सिक्स होगा इसकी पावर होगी थ्री, यहाँ पे सेवन होगा इसकी पावर होगी थ्री। सिक्स को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे टू वन सिक्स, सेवन को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे थ्री फोर थ्री, तो यहाँ पे आंसर आ गया सिक्स। ये वाला तो हमारी हैंस ये हो गया three, two five zero zero four seven. क्या बना, पहले आएगा ये वाला नंबर, ये है हमारा थ्री, फिर आएगा ये वाला, ये है हमारा सिक्स, आंसर हो गया। सिक्सटी थ्री को थ्री बार मल्टीप्लाई करके देख लेना, आपका आंसर आ जाएगा two five zero zero four seven. चलिए आगे बढ़ते हैं।